नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? आशा करते हैं अच्छे ही होंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मैच नंबर 28 जो कि होने वाला है रूबी टर्ची बैरियर और नीले रॉयल्स किंग के बीच में होने वाला है दोस्तों। तो मैच का समय रहने वाला है 7:15 पर, 5 जुलाई को ये मैच होने वाला है दोस्तों। तो दोस्तों इस मैच के वेन्यू की अगर बात करें तो Indian cement company ground Tinnevelly में ये मैच खेला जाएगा। तो क्या रहने वाले है इसकी पिच रिपोर्ट, तो आइए दोस्तों जानते हैं पिच रिपोर्ट के बारे में। तो दोस्तों अगर पिच रिपोर्ट की बात करें तो बैटिंग फ्रेंडली पिच होने वाली है। एवरेज स्कोर की बात करें तो 152 का यहाँ पर एवरेज स्कोर है दोस्तों। हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो 206 रन का यहाँ पर हाईएस्ट स्कोर है और सबसे कम स्कोर की बात करें तो यहाँ पर 83 रन का लोएस्ट स्कोर है दोस्तों। और यहाँ पर टोटल मुकाबलों की बात की जाए तो यहाँ पर 61 मुकाबले टोटल खेले गए हैं। बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने 29 मुकाबले जीते हैं, सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने 30 मुकाबले जीते हैं और टाई यहाँ पर दोस्तों 2 मैच टाई रहे हैं। अब करते हैं दोस्तों हेड टू हेड की बात है। हेड टू हेड यहाँ पर BT की टीम ने 2 मुकाबले विन किए हैं और NRK की टीम ने 3 मुकाबले विन किए हैं। तो दोस्तों यहाँ पर NRK की टीम थोड़ा सा ज़्यादा वो लग रही है। बाकी टॉस के बाद जो भी टीम टॉस जीतती है उसका मैच जीतने का थोड़ा ज़्यादा हाई चांस हो जाता है। तो दोस्तों इसको हम टॉस के अकॉर्डिंग ही सिलेक्ट कर सकते हैं। तो इन दोनों टीमों की क्या प्लेइंग 11 रहने वाली है और कौन से हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टन रहने वाले हैं, कौन से खिलाड़ी हमें यहाँ पर ड्रॉप करके चलने हैं। तो इस वीडियो में हम आपको दोस्तों पॉइंट प्रेडिक्शन के हिसाब से हम आपको एनालिसिस करके और प्रेडिक्शन करेंगे। तो दोस्तों आइए करते हैं BT की प्लेइंग 11 के बारे में क्या रहने वाली है और कौन सा खिलाड़ी हमारे लिए बेस्ट रहने वाला है। तो आइए दोस्तों नंबर 1 पर बात करें GS Raju की। 6 मैच खेले हैं, 95 point, 12 point, 29 point, 80 point, 13 point, 4 point. Average point की अगर बात करें दोस्तों तो 48.83 का एवरेज पॉइंट है और स्ट्राइक रेट की बात करें तो 8.5 का स्ट्राइक रेट है। तो इन्हें आप स्मॉल लीग टीम में बिल्कुल से लेकर चल सकते हो और CBC के लिए काफ़ी बेस्ट ऑप्शन है। इसके बाद दोस्तों नंबर 2 पर बात करते हैं टी शरण की। 2 मैच खेले हैं, 22 पॉइंट, 18 पॉइंट। एवरेज पॉइंट की बात करें तो 20 का एवरेज पॉइंट है दोस्तों। नंबर 3 पर बात करते हैं डरिए फिलोन्स की। 6 मैच खेले हैं, 63 पॉइंट, 26, 53, 66, फिर 52। एवरेज पॉइंट की अगर बात करें दोस्तों 46.43 का एवरेज पॉइंट है। स्ट्राइक रेट की बात करें तो 5.5 का स्ट्राइक रेट है। इसे आप स्मॉल लीग टीम में बिल्कुल से लेकर के चल सकते हो और CBC के लिए भी काफ़ी मस्त पिक रहने वाले हैं। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं एंथनी दास की। नंबर 4 पर 6 मैच खेले हैं, 10 point, 3 point, 57 point, 12 point, 20 point, 21 point. Average point की अगर बात करें दोस्तों तो 20.8 का एवरेज पॉइंट है। स्ट्राइक रेट की बात करें तो 9 का स्ट्राइक रेट है। सीवीसी के लिए भी मस्त पिक रहने वाले दोस्तों। इसके बाद दोस्तों नंबर 6 पर बात करते हैं रवि राजकुमार की। 6 मैच खेले हैं, 5 पॉइंट, 2 पॉइंट, 5, फिर 52, फिर 54, फिर 62। एवरेज पॉइंट की अगर बात करें दोस्तों तो 25 का एवरेज पॉइंट है। स्ट्राइक रेट की बात करें तो 7.5 का स्ट्राइक रेट है। इसके बाद बात करते हैं नंबर 7 पर विनोद एसपी की। 2 मैच खेले हैं, 5 पॉइंट, 5 पॉइंट। एवरेज पॉइंट की अगर बात करें तो 5 पॉइंट रिस्की तौर पर इन्हें आप जीएल में ट्राई कर सकते हो दोस्तों। इसके बाद बात करते हैं नंबर 8 पर जी गडोसन की। 3 मैच खेले हैं, 34 point, 5 point, 91 point. Average point की अगर बात करें दोस्तों 43.33 का एवरेज स्कोर है। जीएल में रिस्की प्लेयर होने वाले दोस्तों और स्मॉल लीग में इन्हें आप सीवीसी में बिल्कुल से ट्राई कर सकते हो। इसके बाद नंबर 9 पर बात करें दोस्तों आर सिलाम्बरसन की। 5 मैच खेले हैं, 8 पॉइंट, 7 पॉइंट, 45, फिर 47, 34। एवरेज पॉइंट अगर बात करें तो 28.4 का एवरेज पॉइंट है दोस्तों। इसके बाद दोस्तों नंबर 10 पर बात करते हैं के ईश्वरन की। 4 मैच खेले हैं, 54 point, 57 point, 12 point, 54 point. Average point की अगर बात करें दोस्तों 44.25 का एवरेज पॉइंट है। इसके बाद दोस्तों नंबर 11 पर बात करते हैं देवी दुसोन की। 1 मैच खेला है, 37 का एवरेज पॉइंट है दोस्तों। तो दोस्तों ये थी बीटी की टीम की प्लेइंग 11 और कैप्टन वाइस कैप्टन मैंने आपको बता ही दिए हैं। तो दोस्तों जो भी फाइनल अपडेट हमारी आती है तो हम टेलीग्राम पर इन्फॉर्मेशन देते हैं, जाइए जा कर के टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है दोस्तों, जा कर के वहाँ से टेलीग्राम को ज्वाइन करना दोस्तों। और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले दोस्तों। तो आइए दोस्तों इसके बाद बात करते हैं NRK की टीम की प्लेइंग 11 क्या रहने वाली है, कौन से कैप्टन और वाइस कैप्टन हमारे लिए परफेक्ट रहने वाली है। नंबर 1 पर बात करते हैं अरुण कार्तिक की। 6 मैच खेले हैं दोस्तों, 55 का एवरेज पॉइंट है, 150, 2, फिर 9, फिर 8, फिर 70। एवरेज पॉइंट की अगर बात करें तो दोस्तों 49 का एवरेज पॉइंट है। इसके बाद दोस्तों नंबर 2 पर श्री निरंजन, 6 मैच खेले हैं, 11 point, 32 point, 21 point, 19 point, 33 point, 23 point. Average point की अगर बात करें दोस्तों 23.17 का एवरेज पॉइंट है। इसके बाद दोस्तों नंबर 3 पर बात करते हैं एन राजगोपाल की। 3 मैच खेले हैं, 31 point, 12 point, 63 point. Average point की अगर बात करें दोस्तों 35.33 का एवरेज पॉइंट है। इसके बाद दोस्तों नंबर 4 पर बात करते हैं अजितेश जी की। 6 मैच खेले हैं, 24 पॉइंट, 27, 54, 38, 161, 28। एवरेज पॉइंट की अगर बात करें दोस्तों 55.33 का एवरेज पॉइंट है। इन्हें आप स्मॉल लीग टीम में बिल्कुल से लेकर चल सकते हो, मस्त पिक रहने वाली है दोस्तों। इसके बाद बात करते हैं ऋतिक की।
6 मैच खेले हैं, 35, 33, 24, 22, फिर 13, फिर 12, आप यहाँ पर देख सकते हो। इसके बाद नंबर 6 पर सोनू यादव की 6 मैच खेले हैं, 34, 14, 18, 111, 51, 81। एवरेज पॉइंट की अगर बात करें दोस्तों 53.17 का एवरेज पॉइंट है। स्ट्राइक रेट की अगर बात करें तो 9 का स्ट्राइक रेट है दोस्तों। सीवीसी के लिए बिल्कुल मस्त पिक रहने वाले हैं और स्मॉल लीग में इन्हें आप बिल्कुल से ट्राई कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों नंबर 7 पर बात करते हैं NS Harish की, 3 मैच खेले हैं, 56, 43। फिर एवरेज पॉइंट की अगर बात करें तो 33 का एवरेज पॉइंट है। दोस्तों नंबर 8 पर बात करें अल सूर्य प्रकाश की, 3 मैच खेले हैं, 6 पॉइंट, 7 पॉइंट, फिर 17 पॉइंट। एवरेज पॉइंट की अगर बात करें 10 का एवरेज पॉइंट है दोस्तों। स्ट्राइक रेट की अगर बात करें तो 8.5 का स्ट्राइक रेट है। जीएल में इन्हें आप बिल्कुल से लेकर चल सकते हो और कहीं ना कहीं आपको ये सीवीसी में भी बिल्कुल से ट्राई कर सकते हो, क्योंकि ये बहुत ही बेहतरीन प्लेयर रह चुके हैं पीछे। इसके बाद दोस्तों नंबर 9 पर बात करते हैं एम पोलियोमाजी की, 6 मैच खेले हैं, 31 point, 93 point, 4 point, 5 point, 98 point, 58 point. Average point की अगर बात करें दोस्तों 49.83 का एवरेज पॉइंट है। इसके बाद दोस्तों नंबर 10 पर बात करते हैं एस मोहन प्रशांत की, 6 मैच खेले हैं, 37 point, 33 point, 21 point, 4 point, 10 point, 93 point. Average point की अगर बात करें दोस्तों 29.83 का एवरेज पॉइंट है। इसके बाद दोस्तों नंबर 11 पर बात करते हैं संदीप वैरियर की, 6 मैच खेले हैं, 4 पॉइंट, 47 पॉइंट, 10 पॉइंट, 4 पॉइंट, फिर 10 पॉइंट। एवरेज पॉइंट की अगर बात करें दोस्तों 12.4 का एवरेज पॉइंट है। कहीं ना कहीं आप जीएल में रिस्क के तौर पर इन्हें बिल्कुल से ट्राई कर सकते हो। तो दोस्तों ये थी हमारी दोनों टीमों की प्लेइंग 11 और कोई भी इसमें चेंजिंग अपडेट आता है तो दोस्तों हम आपको टेलीग्राम के थ्रू इन्फॉर्मेशन करते हैं। तो टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो जाइए जाके वहाँ से दोस्तों टेलीग्राम ज़रूर से ज्वाइन करना टीम विनिंग के लिए। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।